आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, studyiq पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। फेच रोवर, बहुत ही ज्यादा इसकी न्यूज चल रही है, शानदार काम किया है। मार्स से अब हम सैंपल इकट्ठा करके वापस धरती पे लेके आएंगे। ये जो Perseverance मिशन है ये अपने में ही बहुत बड़ा है। हम बात करेंगे इस मिशन की और Swati Mohan की पर्टिकुलरली बात करेंगे, जिन्होंने इस मिशन को पॉसिबल बनाया है। Swati Mohan की ही वजह से। देखिए, रोवर की लैंडिंग बड़ी इंपॉर्टेंट होती है ना, ठीक है। एक तो ऑर्बिटर होता है, ऑर्बिटर से रोवर नीचे जाता है। अब रोवर की जो लैंडिंग है, रोवर मतलब क्या, जो भाई रोम करेगा, जो घूमेगा। जैसे मान लो, जैसे हमारे चंद्रयान के साथ हुआ था, चंद्रयान टू मिशन, वो आधा सक्सेसफुल हुआ था। अब ऐसा इसीलिए था ना क्योंकि रोवर जो है वो प्रॉपरली लैंड नहीं कर पाया था। रोवर जो होता है वो वो व्हीकल होता है जो आपके प्लैनेट पे चलेगा, उतरेगा, समझ रहे हो। ऑर्बिटर तो क्या होता है, प्लैनेट के इर्द गिर्द चक्कर काटना, लेकिन वहां से व्हीकल को उतारना बहुत ही मुश्किल का काम होता है। तो ये Swati Mohan ने करके दिखाया है और हम इस लेक्चर में Swati Mohan के ही बारे में जानेंगे और इस मिशन के बारे में भी बात करेंगे। UPSC के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं, जरूर आप अवेल करो। हमने Test Series भी लॉन्च की, इंस्टा पे मुझे फॉलो करें, यहां पे फॉलो करिए, मैं सारी क्वेरीज आंसर करता हूं। तो ये जो नासा का मिशन है, मार्स पे मिशन, ये अभी तक का सबसे एम्बिशियस मिशन है और इनका जो Perseverance rover है वो फाइनली मार्स पे लैंड कर गया है। हिस्टोरिक लैंडिंग है ये। नासा का जो Perseverance rover है जो मार्स पे लैंड किया, इट इज हिस्टोरिक। और ये अभी तक मतलब एक पूरी की पूरी <laughs> लेबोरेटरी ही मार्स पे भेज दी है भैया। Perseverance rover जो है ना, वैसे इसको 20 जुलाई 2020 को लॉन्च किया गया था, मतलब पिछले साल जुलाई 2020 को, और अभी 18 फरवरी को ये लैंड कर गया है, ये उतर गया है और ये चलती फिरती लेबोरेटरी है। अब आप बोलेंगे सर ये क्या बात हुई, इससे पहले भी तो मार्स पे इतने सारे मिशन हुए, ये अलग है बेटा। ये इसलिए अलग है क्योंकि यहां पे पूरी ड्रिलिंग मशीन लगी हुई है। ये ड्रिल करके जो सबसे इंपॉर्टेंट एरियाज है ना मार्स के, ड्रिल करके सैंपल्स कलेक्ट करके ये लेके चार, चार इसका ऑब्जेक्टिव है। सबसे पहले तो ये कलेक्ट करेगा, ड्रिल करके सैंपल्स को कलेक्ट करेगा। उसके बाद फिर ये, जब कलेक्ट इसने कर लिया तो फिर ये वापस आएगा और जो मार्स का एसेंट व्हीकल उसको ट्रांसफर करेगा और एसेंट व्हीकल फर्दर ऑर्बिटर को ट्रांसफर करेगा और सीधा धरती पे वापस आके हम उन सैंपल्स को स्टडी करेंगे। बहुत सारी चीजें लगाई गई है, 23 तो कैमराज हैं, मॉक्सी है, वहां पे ऑक्सीजन से रिलेटेड एक्सपेरिमेंट किए जाएंगे और ये इंसान तो करेंगे नहीं, यही रोवर करेगा। बहुत सारी, आप देखिएगा इस पे ऑलरेडी एक लेक्चर बन चुका है। तो अब इस मिशन की हम बात तो करेंगे, लेकिन Swati Mohan पे ये लेक्चर जो है वो ज्यादा फोकस रहेगा।
तो ऐसा है। तो ये एस्ट्रोबायोलॉजिकल लेबोरेटरी जो है वो सीधा मार्स पे इन्होंने भेज दी है और मार्शियन एटमॉस्फेयर के अंदर ये घुस गया है। जो क्रेटर है, क्रेटर मतलब वहां जो गड्ढे होते हैं ना, बहुत ही सेफली लैंड कर गया है। देखिए मार्स पे लाइफ है नहीं, क्योंकि मार्स में एटमॉस्फेयर ही नहीं है। मार्स हैज नो एटमॉस्फेयर, क्योंकि वहां का कोर ही ठंडा हो चुका है। भाई भारत का कोर घूम रहा है, जिसकी वजह से मैग्नेटिक फील्ड डेवलप है, जिसकी वजह से जो भी हार्मफुल रेडिएशन से हमको बचाता है, लेकिन मार्स में ऐसा ही नहीं, वहां का कोर ही ठंडा है, तो जितनी भी हार्मफुल रेडिएशंस होती हैं वो सब मार्स पे आके उसको बर्बाद कर दिया है। तो मार्स रेड प्लेनेट है, सबसे बगल का हमारा पड़ोसी है, भाई है हमारा। तो मार्स पे लाइफ हो सकती है, या हो सकता है आगे जाके मार्स पे कॉलोनी बना दे। बहुत सारी मूवीज भी बनी है मार्स पे, द मार्शियन एक जबरदस्त मूवी थी, आप जरूर देखिएगा। तो ये मार्स पे लैंड कर गया है और उसके बाद सबसे पहले अब ये घूमेगा इधर उधर। इसने ये, ये मैसेज दे दिया कि भैया देखो मैं सही सलामत सलामत पहुंच गया हूं, नासा को मैसेज मिल गया है। जब rover लैंड किया ना तो उसने मैसेज दे दिया है कि मैं पहुंच गया हूं अच्छे से, अपना ख्याल रखूंगा, आप लोग गांव का ख्याल रखना, घर वालों का ख्याल रखना, माता जी का भी ख्याल रखना मेरी। ए, गंदे जोक्स मारता हूं मैं। तो एंशिएंट माइक्रोबियल लाइफ को ये पूरे रेड प्लैनेट पे सर्च करेगा और ये भी देखेगा कि क्या कोई ट्रेसेस है लाइफ के, वाटर है, हाइड्रोकार्बन है, ये सब देखा जाएगा। तो ये बहुत ही एडवांस्ड मिशन है, चलती फिरती लेबोरेटरी को सेंड कर दिया है। सबसे बड़ा काम किया है इसमें dr swati mohan, जिन्होंने इस पूरे रोवर को कंट्रोल किया और टच डाउन को, जब मार्स को, मार्स के सरफेस को टच किया, इसको कंफर्म करते हुए इन्होंने बोला, जो नासा के इंजीनियर है dr swati mohan, कि Perseverance जो है वो मार्स पे लैंड कर गया है। और अब क्या पास्ट लाइफ के कोई साइंस है, मतलब इससे पहले मार्स पे जीवन था, अब हम इसको खोजना शुरू करेंगे। 30 जुलाई, मैंने शायद 20 बोल दिया था, आई एम सॉरी, 30 जुलाई 2020 Cape Canaveral air force station Florida से इसको लॉन्च किया गया था। लैंडिंग कहां हुई है ये सब कुछ Static फैक्ट्स आप याद रखिएगा। River delta in a lake, Jezero crater, ऐसा बोला जाता ना कि मार्स पे एक समय पे पानी रहा होगा, लेकिन अब सब खत्म हो गया है, तो जेजेरो क्रेटर पे इसको लैंड किया गया है। Perseverance rover जो है 7 इंस्ट्रूमेंट्स हैं, 23 से ज्यादा कैमरा, 23 कैमरास हैं, जो कि एक्सपेरिमेंट जो है वो परफॉर्म करेंगे। एक मार्शियन ईयर, इसकी जो ड्यूरेशन है that is 1 Martian year, जो कि अर्थ के 2 साल के बराबर है। मेन मोटिव यही है कि एंशिएंट माइक्रोबियल लाइफ, अगर माइक्रोब्स मिल गए, अभी अगर जिंदा मिल गए तब तो समझ लीजिए कि पूरी हंगामा हो जाएगा, ठीक है, भयानक हंगामा हो जाएगा। लेकिन ऐसा पॉसिबिलिटी बहुत कम है, फिलहाल अभी देखेंगे। लेकिन सैंपल कलेक्ट करके हम धरती पे लेके आएंगे और देखेंगे कि क्या वाकई में पहले लाइफ थी मार्स में।
तो एक तरीके से नासा का एडवांस मिशन है। और ये तो चलिए मैं आपको बता ही चुका हूं कि ये क्या करेगा, कोर सैंपल्स मार्शियन और ड्रिल करके मार्शियन रॉक को लेके आएगा, सॉइल को लेके आएगा, और उसके बाद उनको स्टडी किया जाएगा, एनालिसिस किया जाएगा, ताकि फ्यूचर मिशन जो मार्स पे हो वो हम सबके लिए। देखिए साइंस एक कम्युनिटी है, इसमें तेरा मेरा नहीं होता है। नासा, इसरो, ये सब ईएसए, भाई रोवर जो है वो ईएसए ने तो दिया है, यूरोपियन स्पेस एजेंसी, ये सब साथ में मिलकर काम करते हैं, जैक्सा, तो जितनी भी जो भी इंफॉर्मेशन वो एक दूसरे से शेयर की जाती है। That is the beauty of science. तो जब ये जाने वाला था तो dr swati mohan ने ट्वीट किया था कि बस दस दिन बचे हैं और countdown to Mars begins. अब Swati Mohan है कौन? अमेरिका के साइंटिस्ट हैं, नासा में काम करती हैं। Mars 2020 guidance navigation and control G N and C इसकी लीड ऑपरेटर है, मतलब जो लीडर हैं G N and C, guidance navigation and control, rover का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट, रोवर को लैंड कराना सरफेस पे और उसके बाद उसको कंट्रोल करना, ये सब धरती से हो रहा है इतनी दूर, ठीक है। एनर्जी कहां से आ रही है? प्लूटोनियम का डिके हो रहा है जो कि अल्टीमेटली आपकी इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर रहा है। तो उसके लिए बहुत सारे इंस्ट्रूमेंट्स लगाए गए हैं, G and and C, guidance navigation and control, operation lead, leading engineer, leader है ये, इन्होंने ही इसको कंट्रोल किया, इस रोवर को कंट्रोल किया। तो लीड सिस्टम इंजीनियर भी थी। जब से डेवलपमेंट हो रही है तब से लगातार Swati Mohan जो है वो बनी हुई है, अपनी टीम की लीडर थी, और ये की कम्युनिकेटर है। आप कैसे कम्युनिकेट करते हैं रोवर से, इसी से ही G N and C सब सिस्टम की और जो rest of the project team है उसकी चीफ कम्युनिकेटर है। दोनों में कम्युनिकेशन इनके थ्रू होता है। रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है कि सबसे पहले तो जो भी जी एन एंड सी में इन्वॉल्व है उनको इंस्ट्रक्शंस दो, कंट्रोल करो पूरे मिशंस को, पॉलिसी क्या रहेंगी उसको गाइड करो, और प्रोसीजर क्या रहेगा उसको फॉलो करो मिशन कंट्रोल रूम में। अब ये तो हुई, चलिए इस प्रोजेक्ट पे क्या काम कर रही हैं, लेकिन dr swati mohan क्या इंडिया से अमेरिका गई थी, क्या वहीं पे पैदा हुई? ये इंडिया से अमेरिका गई थी जब ये एक साल की थी, भारत से ये अमेरिका गई थी। वहां पे नॉर्दर्न वर्जीनिया, वॉशिंगटन डीसी जो कि मेट्रो एरिया है, वहां पे पली बढ़ी, और उसके बाद इन्होंने बीएस किया कॉर्नेल यूनिवर्सिटी से, मैकेनिकल और एरोस्पेस इंजीनियरिंग से, फिर एमएस और पीएचडी एमआईटी, फ्रॉम एमआईटी। नासा में आपको ज्यादा एमआईटी ही वाले मिलेंगे, मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी जो कि दुनिया का सबसे बड़ा इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट है। तो इन्होंने एमएस और पीएचडी की एमआईटी से, और उसके बाद बहुत सारे मिशन, इससे पहले भी काफी मिशन, जैसे कसीनी हो गया, सैटर्न पे मिशन है ना, ग्रेल हो गया, ठीक है, इन सब पे ये पहले भी काम कर चुकी हैं।
और उसके बाद मार्स मिशन पे काम कर रही हैं। जब से प्रोजेक्ट शुरू हुआ 2013 में, इसकी नींव रखी गई, तो लगातार सात सालों से काम कर रही है और उनकी मेहनत रंग लाई। अभी ये नासा की जेट प्रोपल्शन लेबोरेटरी में काम करती हैं। अब कैसे ये नासा की ओर चली गई, स्पेस में इनका इंटरेस्ट कैसे डेवलप हुआ? स्टार ट्रेक मूवी देखी इन्होंने जब ये नौ साल की थी। दो मूवीज ने पूरे साइंस को बदल के रख दिया। मेरे ख्याल में स्पेस की जो सबसे बेहतरीन मूवी है वो है स्टार वॉर्स और स्टार ट्रेक। इनफैक्ट मैंने भी जब स्टार ट्रेक देखी थी मेरा दिमाग घूम गया। स्टार वॉर्स की टाइमलाइन थोड़ी मुश्किल है, लेकिन अगर आप उसको देखेंगे यूट्यूब पे वैसे बहुत सारे वीडियोस अवेलेबल है स्टार ट्रेक की टाइमलाइन पे, तो अगर आप उनको एक बार रेफर कर लीजिएगा। स्टार ट्रेक स्टार वॉर्स जो है वो स्टार वॉर्स ज्यादा बेहतरीन है, स्टार ट्रेक सेकंड नंबर पे है। हालांकि दोनों ही इक्वल फुटिंग्स पे है, लेकिन स्टार वॉर्स का तो कोई मुकाबला ही नहीं है। तो बहुत सारे साइंटिस्ट स्टार वॉर्स और स्टार ट्रेक देख के ही मोटिवेट हुए कि हमको तो स्पेस को एक्सप्लोर करना है। तो डॉक्टर मोहन जो हैं, ये जब इन्होंने नौ साल की तब इन्होंने स्टार ट्रेक देखी और उसके बाद उन्होंने बोला कि मुझे तो यूनिवर्स में एक्सप्लोर करना। लेकिन दोस्तों ये तो चलिए बचपन की बात थी, एक कहता ना एक आइडिया डेवलप हुआ। मेन जो इस आइडिया को एक एम्बिशन का रंग देना, ये इनकी टीचर ने किया। साथ ही साथ ये पीडियाट्रिशियन भी बनना चाहती थी जब तक ये 16 साल की थी, लेकिन जैसा कि मैंने बताया फिजिक्स इनकी बहुत बढ़िया थी और इनको एक इतनी बढ़िया टीचर मिली जिन्होंने इंजीनियरिंग तक इनको गाइड किया और उसके बाद स्पेस एक्सप्लोरेशन में इनका इंटरेस्ट डेवलप हुआ। ये गाइडेंस, नेविगेशन एंड कंट्रोल, ये सबसे इंपॉर्टेंट है भाई। देखिए रोवर अगर नीचे नहीं उतरेगा तो पूरा मिशन बर्बाद, फेल हो गया। रोवर की ही तो इंपॉर्टेंस है, ऑर्बिटर तो बहुत सारे हैं मार्स में। तो एक तरीके से आंख और कान है इस मिशन की। स्वाति मोहन ने वो करके दिखाया जो बहुत मुश्किल है। बैकबोन है स्वाति मोहन, डॉक्टर स्वाति मोहन इस मिशन की। इस कंट्रोल सिस्टम के थ्रू ये जो सब सिस्टम है, ये सुनिश्चित किया जाता है कि क्रूज को कैसे ओरिएंट किया जाएगा, मतलब रोवर को कैसे चलाया जाएगा, कहां कहां भेजना है उसको, स्पेसक्राफ्ट को एकदम सही पे, सही जगह पे पॉइंट कर रहा है। हल्का सा भी अगर 0.1% भी एरर हुई तो मिशन फेल हो जाएगा। और स्पेसक्राफ्ट को कैसे घुमाना है, कैसे लैंड करना है, सबसे इंपॉर्टेंट है कि सेफली ये मार्स पे लैंड कर जाए, और लैंड कर गया। और छह, ये सिक्स व्हीलर रोवर है, सात मिनट लगेंगे मार्शियन एटमॉस्फेयर के, अभी ये टॉप पे है, अभी ये प्लैनेट सरफेस पे जाएगा। तो टोटल लगभग अगर, अगर आप टोटल ले ले तो लगभग 18 मिनट रहेंगे, लगेंगे जब ये अर्थ पे ट्रांसमिशन भेजना शुरू करेगा। यानी कि सात मिनट तक आपका धरती का, मतलब नासा का और इस रोवर का कनेक्शन टूट जाएगा। और यही सेवन मिनट्स ऑफ टेरर होते हैं, जैसा कि इंजीनियर्स बोलते हैं। ये सेवन मिनट्स ऑफ टेरर है, क्योंकि इसी में ही दोस्तों या तो मिशन सही हो जाएगा, फेल हो जाएगा। अगर कोई रेडियो ट्रांसमिशन, क्योंकि भैया देखो आप यहां बैठे हो, कुछ भी खराबी हुई तो गया काम से, आप वहां तो जाओगे नहीं मार्स पे ठीक करने, यहीं से ही आपको करना है।
तो इसीलिए सात मिनट तक कुछ भी नहीं हुआ, और अगर एक बार ट्रांसमिशन गया तो गया, लेकिन ट्रांसमिशन आया और रोवर ने बोला हम ठीक हैं, आप आगे का काम शुरू करिए। ये लेक्चर था दोस्तों, तो प्राउड मोमेंट है ये, और इसको किसी देश से या किसी ऐसे जोड़ के नहीं देखना चाहिए। ये ऑन एंड ऑल बहुत ही जबरदस्त मोमेंट है। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, तेरह हजार तीन सौ सब्सक्राइबर है, आप इसी को ही ज्वाइन करिएगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए, देश सिद्धांत अग्निहोत्री।